जारखन की डुमरी सीट वैसे तो जे एमेम का गड़ मानी जाती है लेकिन इस बाँ इस सीट पर तार ठोक रहे टाइगर महतों ने यहां के मुकाबले को और ज्यादा दिल्चस्प बना दिया है टाइगर महतों कहते हैं कि हम सब तो भारती हैं लेकिन सभी जारखन्डी तो नहीं है और इसी नारे के साथ डुमरी सीट से टाइगर महतों ने नामांकन भर दिया है वो कहते हैं जारखन्डी की अलग परिभाशा होनी चाहिए उनके हग और हुप की बात हो इस सीट पर NDA की तरफ से सहीयोगी पार्टी आजसू ने अपने कैंडिडेट को उतार दिया है इस सीट पर कौन किस पर भारी पढ़ने वाला है, समी करण क्या कहते हैं आपको सब कुछ इस वीडियो में हम बताने वाले हैं अब जब बताते हैं इस सीट का इतिहास सामानी श्वेनी की ये विधान सभा सीट गिरडी जिले और गिरडी संसादीक शेतर में ही आती है साव 2005 में जारखंड राजे के गठन के बाद हुए पहले चुनावों की बात की जाए तो यहाँ पर जे-म-म का कबजा रहा डुमरी निर्वाचंच शेतर में जारकंड मुक्ती मोट जाके जगरनाक महतों को सबसे ज्यादा 41,784 वोट मिले लालू पसाद यादव की पाटी आर जे-डी भी उस दोरान मैदान में थी और उसके उमीदवार लाल चंद महतों दूसरे नमबर पर रहे जारकंड राजिम हुए पहले चुनाव में डुमरी विधान सभास सीट से ही 15 उमीदवारों ने अपनी किस्मत आजमाई थी साव 2009 के चुनाव में जारकंड मुक्ती मोट चा के उमीदवार जगरनात महतों एक बार फिर चुनावी मैदान में थे नितीश कुमार की पार्टी जंतादल युनाइटिड के दामूदर प्रसाद महतों के बीच मुकाबला करा था जी एमेम के जगरनात महतों एक बार फिर से जीत कए और दामूदर प्रसाद महतों रहे दूसरे नमबर पर बात करते हैं हम 2014 के विधान सभा चुनाव की इस चुनाव ने भी जगरनात महतों ने ये सीट फिर अपने नाम की विधायक बने भाजपा की ओर से टिकेट पर चुनाव लड़ने वाले लाजचंद महतों को दूसरे नमबर पर रहना पड़ा साथ 2019 के ज़ारखन विधान सभा चुनाव की बात की जाए तो इसमें डुमरी विधान सभा सीट से 16 उमीदवारों ने अपनी किसमत आजमाई एक पार फिर से डुमरी से जामूमों के जगरनात महतों ने जीत हासिल कर ले थी और ज़ारखन स्टूरंट्स यूनियन यानि आजसू पार्टी की उमीदवार ये शोदा देवी दूसरे नमबर पर रही थी राज़तिक विशलेशक ये कहते हैं कि डुमरी सीट जे इमेम के लिए एकदम सुरक्षित सीट है पुर्वशिक्षा मंत्री जगरनात महतों की शेतर में मस्बूत पकर थी यही वज़ा है कि उनकी मौत के बाद पतनी बेबी देवी को चुनावी मैदान में उतारा गया उप चुनाव में उन्हें जीत भी हासिल की हारा कि अब डुमरी सीट पर मुकाबला जेरा महतों की आने से काफी कड़ा और दिल्चस्प हो गया किसी नेता की तरहां कुर्ता पाइजामा नहीं कोई हाई प्रोफाइल सिक्यर्टी नहीं जीन्स शर्ट में एक आन सा युबा जब हजारों की भीर में जाता है तो गावों में लोग उसे सुनने और देखने पहुँचते हैं नेताओं की सभा से भी ज्यादा भीर जुटती है जैरा महतों को सुनने का तो ये भी जाता है कि जैरा महतों को कई पार्टियां अप्रोच कर चुकी हैं कि वो उनकी तरफ से चुनाव लड़े लेकिन वो अपने दब पर चुनावी मैदान में उतर भी चुके हैं और वधानसभा चुनाव में भी डुमरी से नामांकन पड़ चुके हैं स्थानिय युवाओं को रोजकार और भाषा के मुद्दे पर महतों काफी लोग प्रिये हैं इस बार डुमरी से उनके चुनाव लड़ने के बाद से अटकले हैं कि जे एमेम को नुकसान झेलना पड़ सकता है और आजसू के लिए भी मुश्किले कम नहीं होगी 1932 के खतियान आधारित नीती लागू करने के लिए स्थानिय लोगों को हक और अधिकार दिलाने समेथ अन्य मुद्दों के नाम पर अस्तित्व में आए जेरा महतो अब काफी लोग प्रिये हैं अगर बात की जाए बेबी देवी की तो उन्होंने मया समान योजिना जैसी पहल के माधियम से खास कर ग्रामिन शेत्रों में ग्रामिन मत्दाताओं की वीच अपनी अच्छी खासी पकड़ बना ली है जमीनी समर्थन उन्हें वहाँ पर मिला हुआ है उनका अभ्यान उनके दिवंगत पती की विरासत को जारी रखने पर जोड़ देता है उन्होंने साफतोर पर कहा मेरी प्राक्मित्ता डुमरी के लोगों खास कर हमारी महिलाओं पर होगा और बच्चों की सिवा करना है उन्होंने ये भी कहा कि ये सुनिश्चित करना अमारी प्राक्मित्ता है कि जामूमों की विरासत और ज्यादा मजबूत हो जबकि एंडिये उमीद्वार ये शुदा देवी के अगर बात की जाए तो उनका ध्यान आर्थिक विकास और रोजगार पर ज्यादा है उन्होंने जनुटा की सकरात्मक प्रतिक्रिया के बाद एक बयान भी दिया और आभार व्यक्त करते हुए कहा कि हम जरूर चीतेंगे वो कहती है इंडिये के समर्थन से हमारा लक्ष बड़े बदलाव को लाना है खासकर रोजगार स्रिजन और कौशल विकास में डुमरी में अपार संभावनाएं हैं इस पर भी वो जोड देती हैं इस निर्वाचन शेतर में महतो मतदाता 30 प्रतिशत है मुसलिम मतदाताओं की बात की जाए तो लगबग 20 प्रतिशत है लेकिन ये दोनों ही महतो कून प्रभाव डालने वाले हैं इस चुनाव पे जहमुमो ने नवाडी और चंद्रपुरा ब्लोक में अपना गड़ बरकरार रखा हुआ है जबकि आजसू पी को डुमरी ब्लोक में अच्छा खासा समर्थन खासिल है जे एलकेम यानी महतो की पार्टी महतो बेल्ट में उपस्तिती स्थापित कर चुकी है लेकिन शहरी शित्रों में चुनोतियों का सामना करना पड़ रहा है अगर डुमरी की बड़े मुद्दों की बात की जाएं तो यहाँ पर पेजल की समस्या है प्रवासन और बेरोजगारी जैसे बड़े मुद्दे हैं चुनाव परिणाम ये साफ करेंगे कि आखिर इन बुद्दों को सुलजाने के लिए मत दाता किसके नेत्रत्व पर भरोसा करते हैं फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही